Before we continue in this video मैं आपको बताने वाला हूं बहुत बिग अनाउंसमेंट होने वाली है आरंभ 2024 में अप्रैल 7 1 PM to 3 PM चार बड़े रिवील्स होने वाले हैं। It is going to be the biggest spotlight for IIT JEE and NEET UG. अगर आप IIT JEE और नीट यूजी के लिए पढ़ रहे हैं तो डेफिनेटली ये इवेंट आपके लिए बहुत एक you know एक टर्निंग पॉइंट होगा आपकी JEE प्रेपरेशन का। इसमें सबको जरूर जुड़ना ही जुड़ना है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ पे जाना है, नोटिफाई मी का बटन आपको प्रेस करना है। मैं भी इस इवेंट में प्रेजेंट रहूँगा। बहुत सारी बातें इसमें रिवील करने वाले हैं, चार बड़ी अनाउंसमेंट्स होने वाले हैं और बहुत कुछ आपके लिए होगा। इस इवेंट को मिस बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। डेट और टाइम याद रखिएगा, 7 अप्रैल को दोपहर को 1 से 3 पीएम आरंभ 2024 में जरूर सबको आना ही आना है। हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I am Vineet Loomba, top educator here at Unacademy और unacademy JEE यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज हम स्ट्रेटजी लेके आए हैं, जो भी बच्चे हमारे JEE main second attempt 2024 के लिए जा रहे हैं उनके लिए जस्ट last-minute tips हैं जो अगर वो फॉलो करते हैं तो I am very much sure आप अपने मार्क्स को डेफिनेटली इंप्रूव कर पाएंगे। देखिए, अब तक आपको अपने जो एग्ज़ाम्स के स्लॉट्स हैं वो पता चल गए होंगे। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है वो ये है कि आपको अपने आप के जो टाइम स्केड्यूल है ना उसको उसके साथ मैच करवा लेना। मान लो आपका मॉर्निंग स्लॉट में पेपर है तो मेक श्योर तक जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता तब तक मॉर्निंग स्लॉट में आप जम के प्रैक्टिस करें, ठीक है, क्योंकि पेपर में आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो मॉर्निंग स्लॉट में कोई ऐसे नैप नहीं होनी चाहिए हमारी, कोई ब्रेक नहीं होनी चाहिए, कोई थ्योरी नहीं हमें पढ़नी है। उस स्लॉट में हमें केवल और केवल सॉल्विंग करनी है। उससे क्या होगा कि आपकी बॉडी ट्यून हो जाएगी और उस पर्टिकुलर टाइम स्लॉट के लिए वो आपका जो माइंड है वो बेस्ट वर्क करना स्टार्ट कर देगा। दूसरी चीज़ जो आपको सही करनी है वो है अपना स्लीप साइकिल। अगर आपका देखिए मॉर्निंग में स्लॉट है, ठीक है, तो आपको जल्दी उठना पड़ेगा उस दिन डेफिनेटली, ठीक है, भले सेंटर आपके घर के पास ही क्यों ना हो तब भी आपको अर्ली मॉर्निंग उठना पड़ेगा। तो अभी से वो स्लीप साइकिल सेट कर लीजिए। अगर आपका आफ्टरनून स्लॉट है और आपको लग रहा है कि आप सेंटर में थोड़ा लेट उठ के भी पहुंच जाएंगे तो फिर आप उसके अकॉर्डिंग स्लीप साइकिल को सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो basically early to bed early to rise वाली जो हमारी सेइंग है ना वो भी आपको यहाँ पे फॉलो करनी स्टार्ट कर देनी चाहिए। तीसरी चीज़ ये है कि अभी बहुत ज़्यादा मॉक टेस्ट नहीं दीजिएगा, लेकिन जैसे एक या दो मॉक टेस्ट आप दे सकते हैं डिपेंडिंग ऑन आपकी शिफ्ट कितना दूर है, है ना, और आप इस वीडियो को कब देख रहे हैं, तो एक मॉक टेस्ट जरूर दे दीजिएगा ताकि थोड़ा एक लास्ट में हमें पुश मिल पाए। और बहुत मुश्किल मॉक टेस्ट नहीं दीजिएगा लास्ट स्टेज में, मतलब हम चाहते हैं कि इस समय आप कॉन्फिडेंस के साथ पेपर में जाएँ, ठीक है। unacademy पे भी all India mock test series चल रही है, वो एकदम फ्री है, आप उसके भी टेस्ट दे सकते हैं, बट आपको डीमोटिवेट नहीं होना है, टेस्ट को वेल प्रिपेयर्ड बहुत अच्छे मैनर में देना है, उसी टाइम स्लॉट में देने की कोशिश करिए। और एक अच्छे पॉजिटिव स्टेट ऑफ माइंड के साथ एग्जाम में जाइए, ठीक है। आप में से कुछ बच्चे अभी दुविधा में होंगे कि भाई मैं ड्रॉप लूँ कि ड्रॉप नहीं लूँ। देखो, अगर आप अभी सेकंड अटैम्प्ट देना चाहते हो तो अभी फ़िलहाल के लिए ड्रॉप का जो आइडिया है वो अपने मन से चार पाँच दिन के लिए निकाल दीजिए जब तक आपका एग्जाम हो नहीं जाता। उसके बाद फिर आपको जो भी ड्रॉप लेना है कि नहीं लेना वो आप डिसीजन, वो आप कॉल ले सकते हैं। अभी मतलब दुविधा में जाएंगे ना तो पेपर में ऐसे लगेगा कि यार छोड़ो क्या ही करना है पेपर में, तो ड्रॉप ही ले लेता हूँ, तो उस मोड में पेपर में नहीं जाइएगा, ठीक है। बाकी कुछ बेसिक चीज़ें हैं कि भाई अपनी हेल्थ का ध्यान रखिएगा, है ना, खाने पीने का ध्यान रखिएगा। मतलब आखिरी के दिनों में बीमार पड़ जाएंगे तो पूरी दो साल का जो एफर्ट है वो वेस्ट हो जाता है, ठीक है। और र्यूमर से भी बचिएगा ना, कई बार एग्जामिनेशन सेंटर में हमें कोई बच्चा कुछ भी कह देता है, किसी भी तरह के र्यूमर्स होते हैं जो कि हमारे अ, फिर स्टेट ऑफ माइंड को, जो पीस ऑफ माइंड है ना, उसको डिस्टर्ब कर देते हैं, वैसा ना हो। और कोशिश करें कि आप जब एग्ज़ाम हॉल में जा रहे हैं तो अपने के साथ किसी बड़े को, बड़े भाई बहन को या फिर पेरेंट्स अगर जा पाएँ तो वो ज़्यादा बेटर रहता है। एक बड़ा ज़रूर होना चाहिए, because मतलब देखो, समझने को आप अपने आप को काफ़ी बड़ा समझते हैं, बट फिर भी जो एल्डर लोग होते हैं उनकी सिचुएशंस को हैंडल करने की जो मैच्योरिटी लेवल होता है वो बेटर होता है। इसलिए अगर आप उनको साथ में लेके जाएँ तो भगवान ना करे अगर कुछ भी कोई भी दिक्कत आती है तो they will be able to handle it, ठीक है। बाकी अपने रिवीजन जरूर करते रहें, ठीक है, सॉल्विंग करते रहें। आखिरी के दिनों में जाके लोग कई बार ना सॉल्विंग करना छोड़ देते हैं कि अब मैं सिर्फ थ्योरी थ्योरी पढ़ लेता हूँ। बात सही है, आप केमिस्ट्री की थ्योरी पढ़ सकते हैं, थोड़ा केमिस्ट्री को ज़्यादा टाइम दे दीजिए। आपको जो चीज़ें याद करने वाली हैं, जो एक्सेप्शंस है वो आप कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप इस स्टेज में आके टी बाई थ्री का जो हमारा रूल है कि सारे सब्जेक्ट्स को बराबर टाइम देना है, वो आप आखिर में जाके अभी ब्रेक कर सकते हैं रूल को, आप केमिस्ट्री को ज़्यादा टाइम दे सकते हैं। लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि फिजिक्स मैथ्स को बिल्कुल ही छोड़ देना है, ठीक है। मैथ्स में तो मैं डेफिनेटली कहूँगा कि आप सॉल्विंग करते रहिए, सॉल्विंग को छोड़िए नहीं, है ना। आराम आराम से थोड़े थोड़े रिलैक्स वे में क्वेश्चंस करते रहिए, थोड़े पी वाई क्यूज लगाते रहिए, बिकॉज पेपर में सॉल्विंग करते करते जाना चाहिए। ऐसा ना हो कि चार पाँच दिन का गैप है, हमने कोई क्वेश्चन बनाया नहीं और पेपर में हम सोच रहे हैं कि हम डायरेक्टली क्वेश्चन बना लेंगे, वैसा नहीं होने वाला, क्योंकि मैथ्स में थ्योरी तो होती नहीं। हाँ, शॉर्ट नोट्स अपने जरूर रिवाइज करते रहे रेगुलर इंटरवल पे, ठीक है। सारे चैप्टर्स के जो फॉर्मुलाज हैं, जो शॉर्ट ट्रिक्स हैं, वो जरूर करते रहे, साथ साथ में क्वेश्चन जरूर लगाते रहे ना, भले हल्के हल्के पी वाई क्यू ही लगा लें। वो पेपर जो है इस बार वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट पेपर्स नहीं आए हैं, आपको बस टाइम मैनेजमेंट करनी है वहाँ पे, और आपको बेसिकली ये देखना है कि अगर मेरी शिफ्ट आसान है तो मैं ज़्यादा क्वांटिटी ऑफ क्वेश्चंस कर पाऊँ, और अगर मेरी शिफ्ट थोड़ी मुश्किल लग रही है मेरे को तो फिर मैं अगर एक क्वेश्चन शुरू कर रहा हूँ तो उसको मैं ख़त्म करूँ। तो वो दो तरह की स्ट्रेटजीज आपको बना लेनी है, ठीक है। एक चीज़ का और ध्यान रखना कि पेपर अटैम्प्ट स्ट्रेटजी जो है वो आप बना लीजिए। मैं एक जैसे रफ आइडिया दूं तो स्टार्टिंग में आप जैसे केमिस्ट्री को तीस पैंतीस मिनट कर सकते हैं, उसके बाद चालीस पैंतालीस मिनट या तो फिजिक्स या तो मैथ्स, ठीक है, उसके बाद जो सब्जेक्ट रह जाएगा वो वाला। तो ऐसे करने पे क्या है आपको सारे पेपर का ओवरऑल आइडिया लग जाएगा कि कौन सा सेक्शन ईजी है, कौन सा सेक्शन डिफिकल्ट है। उसके बाद आप ऑलमोस्ट पाँच दस मिनट और केमिस्ट्री को देना चाहे तो दे सकते हैं, और बाकी बचे हुए टाइम को फिजिक्स और मैथ्स में वो आपकी कॉल आप कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं। जैसे कई बच्चों का मैथ्स स्ट्रांग हुआ तो वो मैथ्स कर सकते हैं, कईयों का फिजिक्स स्ट्रांग हुआ तो फिजिक्स को थोड़ा ज़्यादा टाइम दे सकते हैं। तो that call you have to take dynamically, और वो वाली जो कॉल्स है ना वही एक्चुअल में डिसाइड करती हैं कि हम, अ, कितना बेटर बाकियों से कर पाएंगे। तो मैं कहूँगा कि आप एकदम मोटिवेटेड रहिए, पॉजिटिव स्टेट ऑफ माइंड के साथ जाइए। आपने अगर प्रेपरेशन करी है तो डरने की कोई बात नहीं है, ठीक है। रिजल्ट अच्छा आएगा ही आएगा और फर्स्ट अटैम्प्ट से बेटर आएगा। अगर आपको कोई बोलता है मान लो कि भाई इस बार पेपर टफ आएगा, परसेंटाइल वर्सेस मार्क्स ख़राब हो जाएंगे, यार जनवरी के समय भी बहुत सारे लोग बोले थे और देखें आप जनवरी में मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल का टेबल जो है वो बिल्कुल ही गलत हो गया, ठीक है, किसी का भी एस्टिमेट सही नहीं हुआ। तो ये सब एस्टिमेट्स होते हैं, इनको आप इग्नोर कर दीजिए। Just focus on one thing, क्या कि मेरे को अपनी शिफ्ट में बेस्ट करना है, ठीक है, मेरे को मेरी शिफ्ट में क्या करना है, बेस्ट करना है। अगर मैं अपनी शिफ्ट में बेस्ट कर गया तो मेरा बहुत अच्छा परसेंटाइल आ जाएगा। आप बाकी शिफ्ट में क्या हो रहा है उसको भूल जाइए, just focus on the paper that comes in front of you on that particular day. आपको उस पेपर में बेस्ट करना है। अगर आप उस पेपर में बेस्ट कर गए तो आप अपने बेस्ट ऑप्टिमल स्कोर के ऊपर बैठे होंगे। I wish you all the very best, और मैं चाहूँगा, मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप बहुत बढ़िया एग्जाम करके आएंगे, बहुत बढ़िया रैंक के साथ, बहुत अच्छे कॉलेज में आपको एडमिशन मिले। ये मेरी बेस्ट विशेस आपके साथ हमेशा रहेगी। All the very best.